जय माता दी दोस्तों, स्वागत है आप सभी का vrat tyohar upay चैनल में। दिवाली का पाँच दिवसीय त्यौहार तो ख़त्म हो गया है, लेकिन अब शुरुआत होने वाली है चार दिवसीय त्यौहार की, जो कि है छठ पूजा का त्यौहार। यह त्यौहार नहाए खाए के साथ शुरू होता है और नहाए खाए के अगले दिन खरना पूजा की जाती है। यही एक ऐसा त्यौहार है जिसमें डूबते हुए सूर्य को भी अर्घ दिया जाता है। इसी के साथ उगते हुए सूर्य को अर्घ देने के बाद इस व्रत का समापन होता है। तो दोस्तों, ये होता है पूरे चार दिन का व्रत। छठ का व्रत बहुत ही कठिन व्रतों में से एक माना जाता है, क्योंकि लगभग 36 घंटे का निर्जला व्रत इसमें रखा जाता है। vrat tyohar upay चैनल के जितने भी व्यूअर्स छठ का व्रत रखते हैं, उन सभी को छठ के त्यौहार की ढेरों शुभकामनाएं। दोस्तों, छठ माता की कृपा प्राप्त करने के लिए आप जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स से जय हो छठी मैया लिख कर भेज दें, ताकि छठी मैया की कृपा आप पर हमेशा बनी रहे। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि छठ का त्यौहार किस दिन से शुरू हो रहा है, इसी के साथ नहाए खाए किस दिन होगा और इस व्रत को रखने के कुछ खास नियम कौन से हैं। इसी के साथ साथ पूजा का शुभ मुहूर्त क्या होगा। चार दिन की इस छठ पूजा में नहाए खाए, खरना, संध्या अर्घ और सुबह का अर्घ किस दिन किया जाएगा, ये सभी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। लेकिन उससे पहले आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को टच कर दें। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इस वर्ष छठ पूजा कब से शुरू हो रही है। इस साल मंगलवार पाँच नवंबर को नहाए खाए के साथ छठ पूजा शुरू होगी। छठ का व्रत बहुत ही कठिन व्रतों में से एक होता है। छत्तीस घंटे का यह निर्जला व्रत बहुत ही खास होता है, लेकिन इससे भी ज़्यादा खास होते हैं इससे जुड़े नियम। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि नहाए खाए क्या होता है और इससे जुड़े नियम क्या हैं। नहाए खाए से ही छठ पूजा की शुरुआत होती है। इस दिन व्रत रखने वाली महिलाएं नदी या तालाब में स्नान करती हैं। इसके बाद छठ व्रत रखने वाली महिलाएं पूजा के लिए प्रसाद बनाना शुरू करती हैं। खरना के दिन व्रती दिन में सिर्फ एक बार ही खाना खाते हैं और नहाए खाए वाले दिन महिलाएं घर की साफ सफाई करती हैं। बाकी व्रतों की तरह इस व्रत में भी साफ सफाई का बहुत महत्व होता है, इसलिए आप ध्यान रखिए इस व्रत में आपके घर में साफ सफाई बहुत अच्छे से होनी चाहिए, बिल्कुल भी और कहीं भी गंदगी ना हो, अन्यथा आपका जो व्रत है वो माता स्वीकार नहीं करेंगी। इस दिन घर में लौकी यानी कद्दू की सब्जी बनाई जाती है और सबसे खास नियम कि व्रत का जो खाना बनता है उसमें सिर्फ और सिर्फ सेंधा नमक का ही इस्तेमाल किया जाता है। नहाए खाए के दिन जो भी प्रसाद आप घर में तैयार करते हैं, सब्जी बनाते हैं, उसमें लहसुन और प्याज का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। इसके अलावा इस दिन बैंगन की सब्जी भी घर में नहीं बनाई जाती है।
पूजा का प्रसाद तैयार करने के बाद आपको सबसे पहले सूर्य देव की उपासना करनी है। इसके बाद नहाए खाए का प्रसाद ग्रहण करना है। प्रसाद को सबसे पहले व्रत रखने वाली महिलाएं ग्रहण करती हैं, उसके बाद ही घर का कोई भी सदस्य इस प्रसाद को ग्रहण कर सकता है। तो दोस्तों, ये थे छठ पूजा के कुछ खास नियम। अब जान लेते हैं नहाए खाए की पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है। नहाए खाए का दिन 5 नवंबर दिन मंगलवार को है और इस दिन क्योंकि डूबते हुए सूरज को अर्घ दिया जाता है, इसलिए सूर्यास्त का समय शाम को छः बज के तीन मिनट पर है। अब जान लेते हैं छठ पूजा का यह महापर्व 4 दिनों में कौन-कौन से दिन कौन सी विधि की जाएगी। सबसे पहले होती है नहाए खाए, जो कि 5 नवंबर दिन मंगलवार को किया जाएगा। इसके बाद होता है खरना, जो कि बुधवार 6 नवंबर को किया जाएगा। डूबते हुए सूर्य को अर्घ यानी संध्या अर्घ 7 नवंबर दिन गुरुवार को दिया जाएगा और उगते हुए सूर्य को अर्घ यानी सुबह का अर्घ 8 नवंबर दिन शुक्रवार को किया जाएगा। इस तरह से छठ पूजा का 4 दिन का त्यौहार मनाया जाएगा। तो दोस्तों, ये थी विस्तृत जानकारी छठ पूजा त्यौहार से जुड़ी हुई। आशा करती हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आपके काम आएगी और आप इस जानकारी को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करेंगे। दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। vrat tyohar upay चैनल से जुड़े रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।